Hello friends, मेरा नाम है चंचल और मैं स्वागत करती हूँ आपका अपने youtube channel पे prep kids पे। आज हम बात करेंगे कि बच्चों को वन टू टेन नंबर्स लिखना कैसे सिखाएं। तो अगर आप पहले अपने बच्चों को ऐसे लाइंस बनाना सिखा चुके हैं तो बहुत अच्छी बात है, इसके बिहाफ पे ही बच्चा नंबर्स लिखना स्टार्ट करेगा, जैसे कि standing line, sleeping line, zigzag, curves. और अगर बच्चे ये नहीं सीख पाए हैं तो आप अभी बच्चों को ट्रेस करने के लिए दीजिए, जैसे कि मैंने यहाँ पे किए हुए हैं। आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे ट्रेस करने के लिए दिया हुआ है। अगर आप ट्रेस करने के लिए देंगे तो बच्चा खुद से यहाँ पे ट्रेस कर सकता है बहुत ईजीली और सीख सकता है कि उसको कैसे लाइंस ड्रॉ करनी है। ऐसे बच्चा बहुत ही ईजीली सीख सकता है इसको। तो हम स्टार्ट करते हैं यहाँ पे नंबर्स बनाना। मैं आपको प्रेफर करूंगी कि आप प्लेन शीट्स पे ही बच्चों को सिखाइए, जिससे उसके ऊपर कोई बाउंडेशन नहीं होगी और वो बहुत ही इजी तरीके से सीख पाएगा। कुछ पेरेंट्स क्या करते हैं, अगर बच्चों को पढ़ाना स्टार्ट करते हैं तो उनको थ्री इन वन की कॉपी ला देते हैं और वो बॉक्स में करने के लिए बोल देते हैं। वो बच्चा नहीं सीख सकता क्योंकि अभी वो सीख रहा है, तो आप उसको स्पेसिफिक जगह नहीं दे सकते। अभी वो सीखेगा तो वो छोटा भी बना सकता है और वो बहुत बड़ा भी बना सकता है। बड़ा बनाएगा तो फिर आप उसे डांटोगे, इसलिए अच्छा होगा कि आप उसे प्लेन पेपर पर ही सिखाएं। जैसे कि हम बनाएंगे वन, तो स्टैंडिंग लाइन वन, वन ऐसे भी सिखाते हैं, slanting line, standing line and sleeping line. तो हम कैसे सिखाएंगे बच्चों को वन बनाना? अगर आपका बच्चा लाइन सीख चुका है, स्लांटिंग लाइन, स्टैंडिंग लाइन, सारी लाइंस को सीख चुका है तो वो बहुत इजी से इसको बना सकता है। जैसे कि standing line, slanting line, standing line, sleeping line, one, two, one curve, sleeping line, one curve, sleeping line. बच्चों को टू बनाना बहुत ही इजी है अगर आप उनको पहले से लाइन सिखा चुके हैं तो। अब हम बात करते हैं थ्री की, तो one curve, two curve, one curve, two curve, one curve, two curve. अब हम बात करते हैं फोर की, one standing line, sleeping line, standing line.
Standing line, sleeping line, standing line, standing line, sleeping line, standing line, standing line, sleeping line, standing line. बहुत ही इजी से आप वन टू टेन बच्चों को काउंटिंग सिखा सकते हैं। अगर बच्चे आपके वन टू टेन काउंटिंग सीख चुके हैं तो उनको आगे सिखाना बहुत ही इजी है। तो हमें सबसे ज़्यादा तो बच्चों पे ध्यान देना है, वन टू टेन पे ही देना है, उसके बाद बच्चे बहुत इजी से बना सकते हैं। अब हम फाइव की बात करें तो one sleeping line, standing line, curve, sleeping line, standing line, curve, sleeping line, standing line, curve, sleeping line, standing line, curve. अब अगर हम सिक्स की बात करें तो वन कर्व और इसको अंदर से ज्वाइंट कर देना है, वन कर्व और इसको अंदर से ज्वाइंट करना है, वन कर्व और इसको अंदर से ज्वाइंट करना है। Sleeping line, slanting line, sleeping line, slanting line, sleeping line, slanting line, sleeping line, slanting line. जैसे मैं आपको बोल के बता रही हूँ sleeping line, slanting line, curve, अगर आप बच्चों को ऐसे बोलते हो तो उसको भी बहुत ही इजी से उसको ये याद हो जाएंगे कि कौन कौन सी लाइंस होती हैं और कौन कौन सी लाइन से मिलाकर उनको लेटर्स या नंबर कुछ भी बनाना है। तो बड़े हैं तो हम तो इसको बनाते हैं ऐसे। ये बहुत बच्चों के लिए बहुत ही हार्ड है ये एट, तो हम बच्चों को सिखाएंगे one circle, two circle, one circle, two circle, one circle, two circle. ये बहुत ही इजी है बच्चों को एट सिखाने के लिए। हम ये बच्चों को नहीं सिखा सकते, ये उनके लिए थोड़ा हार्ड है। अब हम नाइन की बात करें तो one circle, standing line, one circle, standing line. Ten के स्कूल में स्लैंटिंग लाइन वाला वन सिखाते हैं तो आप उसको ऐसे बताना, slanting line, standing line, sleeping line और सर्कल। और अगर ऐसे बताते हैं तो स्टैंडिंग लाइन, सर्कल, क्योंकि कुछ स्कूल में ऐसे भी वन बनवाते हैं और कुछ में ऐसे भी बनवाते हैं, तो ये स्कूल के ऊपर डिपेंड करता है। Slanting line, standing line, sleeping line.
सर्कल। अब अगर हम one to ten numbers plain paper पे बच्चों को सिखा चुके हैं तो अब हम आएंगे ऐसी बड़े बड़े बॉक्स की कॉपी पे। हम छोटे बॉक्स की कॉपी नहीं ले सकते हैं क्योंकि अभी बच्चा सिर्फ सीख रहा है। और आप देख सकते हैं कि ये कॉपी और इस कॉपी में कितना डिफरेंस है। ये जो बॉक्स है टेन टाइम बड़ा बॉक्स है ये। तो हम प्रेफर करेंगे कि बच्चे जब सीख रहे हैं तो हम इसी कॉपी का इस्तेमाल करें। अगर आपके पास ऐसी कॉपी नहीं है तो बहुत ईजी है इसको बनाना। आप देख सकते हैं यहाँ पे प्लेन पेपर है, मैंने इसको बनाया है। आप भी बच्चों के लिए बना सकते हैं, बहुत ईजी है ये। जब हम बच्चों को सिखा चुके हैं तो अब हम यहाँ पे देंगे बच्चों को ट्रेस करने के लिए। हमेशा याद रखना है, पहले बच्चों को फ्री छोड़ देना है कि उनको लेटर्स सीखने के लिए, अल्फ़ाबेट सीखने के लिए, अक्षर सीखने के लिए पहले फ्री छोड़ना है। उसके बाद हम बड़े से छोटे से बनाना बच्चों को सिखाएंगे तो ये बनाना बहुत इजी हो जाएगा बच्चों के लिए। बॉक्स वाली कॉपी ले लेंगे तो बच्चों को सिखाने में बहुत परेशानी होगी। तो हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। जैसे कि अगर हम बच्चों को यहाँ पे ट्रेस करने के लिए दें तो वन टू थ्री, जैसे कि अगर हमने ये बना दिया तो बच्चा इसे बहुत इजी में ट्रेस कर लेगा। अगर जैसे कि वन टू थ्री, और जब वो ये सीख जाए तो आपको यहाँ पे बहुत इजीली उसको दे देना है नंबर्स बनाने के लिए। टू थ्री फोर फाइव सिक्स। बहुत इजी तरीके से बच्चा नंबर सीख जाएगा। और जब इस पे सीख जाए तो फिर आपको लास्ट में इस कॉपी पे आना है। एंड आई होप ये वीडियो आपको हेल्प करेगी आपके बच्चों को नंबर सिखाने में। अगर आप अपने बच्चों को वन टू टेन नंबर सिखा चुके हैं तो इलेवन टू हंड्रेड उसको सिखाना बहुत ही ईजी है, अगर आपने वन टू टेन सिखा दिया है तो। सो आई होप ये वीडियो आपको हेल्प करेगी अपने बच्चों को नंबर सिखाने में। And if you like this video, so don't forget to like, share and subscribe my channel. Thanks for watching.